नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको पपीता के फायदे के बारे में बताएँगे। दोस्तों, यूँ तो पपीता का पौधा पेड़ सभी लोग देखे हुए हैं, लेकिन क्या इसके फायदे को पूरा पूरा आप जानते हैं कि ये किस किस रोगों में, किस किस बीमारी में इस्तेमाल किए जाते हैं? तो दोस्तों, जो लोग नहीं जानते, नहीं पहचानते, उनके लिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों, इसके फ़ायदे बताने से पहले मैं आपको इसके पत्ते का पहचान दिखा देना चाहता हूँ। मैं तो समझता हूँ सभी लोग जानते पहचानते हैं, फिर भी आप देख लीजिए। ये देखिए, ये हरे हरे इसके पत्ते हैं, पत्तों का इस तरह से डिजाइन है। और ये देखिए, ये पके हुए पत्ते हैं। दोस्तों, पपीता का पत्ता पकने के बाद पीला हो जाता है और लास्ट में इस तरह से सूख कर झड़कर गिर जाता है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये पपीता का फल है जो कि पेड़ में ही, वृक्ष में ही लटका हुआ है। और इसके फल के डिजाइन आप देख लीजिए, इस तरह से फल में निप्पल होते हैं। और ये कच्चा है, इसमें जरा से मार लग जाने पर इस तरह से दूध निकलने लगता है। इसके अंदर बहुत ही मिल्क भरा हुआ है। तो दोस्तों, इस पपीता को इंग्लिश में पपेन भी कहते हैं। दोस्तों, पपीता का पेड़ करीबन 25 फुट तक या 50 फुट तक भी पाया जाता है। तो दोस्तों, ये देखिए पपीता का फूल है। ये देखिए, ये पपीता का फूल है। ये देखिए, ये फूल है। इस फूल को देख लीजिए, पहचान लीजिए। ये देखिए, इस फूल के खिलने के बाद पपीते लगते हैं और इसे तोड़ने के बाद दूध निकलता है। तो देख लीजिए दोस्तों, ये पहचान लीजिए, ये पपीते का फूल है और ये छोटे-छोटे पपीते लगे हुए हैं। तो दोस्तों, इसके डंठल जो है पोपलेदार होते हैं, बहुत नरम होते हैं। इस तरह से तोड़ने पर तुरंत तो टूट जाते हैं और इसके अंदर जो होल होते हैं, कोपल पोपला होते हैं। देखिए, मैं आपको पोपला दिखा दे रहा हूँ। अगर इसे इतना पोपला होता है कि अगर इस पार से देखा जाए तो उस पार का सीन दिखाई देने लगता है। ये पोपल है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, पपीता बहुत ही गर्म तासीर का फल होता है। अब मैं आपको पहले शुरुआत इसके पत्ते से करता हूँ। अगर किसी को डेंगू बुखार हो गया है, डेंगू बुखार की वजह से अगर उसका प्लेटिनियम घट चुका है, तो पपीता के पत्तों का जूस जो है बहुत ही जल्दी प्लेटिनियम को बढ़ाता है। तो दोस्तों, करना क्या है, करीबन इस पपीते के इतने पत्ते को पीस कर इसका रस निकाल लीजिए। करीबन 10 से 20 एम एल तक रस इस्तेमाल करना है जिनका प्लेटिनियम घट चुका है, तो बहुत जल्दी यह प्लेटिनियम को बढ़ा देगा। तो देख लीजिए दोस्तों, ये पपीते की पत्ती इस्तेमाल करना है डेंगू बुखार में। और दोस्तों, ये फल जो है कच्चा है। अगर किसी को बवासीर का मासा निकला हुआ है तो बादी बवासीर में ये जो पपीते का दूध निकल रहा है, इस दूध को लगाने से मासा गलकर जो है झड़ जाता है दो चार दिनों के अंदर। तो दोस्तों, ये अभी दूध भी काफ़ी आयुर्वेदिक में इस्तेमाल किया जाता है।
और अगर किसी को दांत, खाज, खुजली है, एक्जिमा है, अपरस है तो उसमें भी यह दूध लगाने से कीटाणु बहुत जल्दी नष्ट हो जाता है। दोस्तों, एक तरह से यह पेस्ट है, मलहम है, समझो। दोस्तों, यह बहुत खाने में अच्छा लगता है, पकने के बाद मीठा लगता है, लेकिन बहुत से लोग कच्चा इसका सब्ज़ी बनाकर खाते हैं। तो सब्ज़ी बनाकर आप भी खा सकते हैं। इसके अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, प्रोटीन, फाइबर, इस तरह से बहुत सारे विटामिन तत्व इसके अंदर पाए जाते हैं। दोस्तों, जब यह पक जाता है, इसके अंदर बीज निकलता है काले काले, उस काले काले बीज का बीज को सुखाकर पाउडर बनाकर अगर रख लें, सुबह शाम एक एक चम्मच पानी के साथ पिएँ तो पेट के जितने बीमारी होते हैं, जैसे गैस, कब्ज, बवासीर, उसमें भी काफ़ी फायदेमंद है पेट की बीमारी में इसके बीज के चूरन। और पके हुए फल जो है वो भी काफ़ी फायदेमंद है, लेकिन दोस्तों पके हुए फल अगर हमेशा नहीं मिलते हैं तो आप इसके बीज के चूरन को पाउडर बनाकर रख सकते हैं पेट की समस्त बीमारियों में उपयोग करने के लिए। तो दोस्तों, आज की हमारी महत्वपूर्ण जानकारी बस इतनी ही थी। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.